दोस्तों, कुछ ऐसे excel के यूज़र हैं जो अभी अभी excel सीख रहे हैं। उनका मानना होता है कि हमें excel के सभी फंक्शन और फीचर आना चाहिए, हमें उसका यूज़ करना आना चाहिए और वो excel में क्या काम करते हैं इसके बारे में भी हमें पता होना चाहिए। तो उन्हीं यूज़र को ध्यान में रखते हुए आज हम आपको बताएंगे excel के अंदर format painter Kya Hai और हम इसे कब यूज़ करते हैं और कैसे यूज कर सकते हैं। तो format painter excel में कैसे काम करता है तो जानने के लिए इस वीडियो को कंटिन्यू शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। Namaskar Dosto, आप देख रहे हैं basiccomputerhindi। सबसे पहले बात करते हैं इसके बेसिक आके format painter फंक्शन क्या है। दोस्तों, जब आप अपने टेक्स्ट पर कोई फॉर्मेटिंग करते हो, जैसे कि फॉर्मेटिंग मीन्स होता है आप बोल्ड कर रहे हो, इटालिक कर रहे हो, अंडरलाइन कर रहे हो, कलर डाल रहे हो, तो ये टेक्स्ट फॉर्मेटिंग है। जब आपको फॉर्मेटिंग की कॉपी पेस्ट करना है तब आप format painter use करेंगे। दोस्तों क्या है, जब आपको कोई फॉर्मेटिंग पसंद आ जाती है किसी भी टेक्स्ट में, आप चाहते हैं कि पर्टिकुलर में जो टेक्स्ट में ये फॉर्मेटिंग है वो इसमें भी हो जाए, तब आप इस फंक्शन का यूज करेंगे। तो कहने का मतलब ये है, अगर आपको फॉर्मेटिंग कॉपी पेस्ट करना है तब आप format painter use करेंगे। तो चलिए दोस्तों, हम इसका प्रैक्टिकली यूज करते हैं। सपोज that यहाँ पर मैंने आ, इसको मैं क्लियर कर देता हूँ अभी। सपोज that यहाँ पर मैं दोस्तों बोल्ड करता हूँ, इटालिक करता हूँ, अंडरलाइन करता हूँ, यहाँ पर कलर दे देता हूँ। ठीक, अब मैं चाहता हूँ मैंने जो फॉर्मेटिंग इस पर की है वो यहाँ पर कैटेगरी पे आ जाए, जैसे कि स्टूडेंट नेम है, फादर नेम, क्लासेस, जो फॉर्मेटिंग की है। अब इसमें फॉर्मेटिंग क्या हुई है मुझे पता नहीं है, तो हम क्या करेंगे, इसकी फॉर्मेटिंग इस पर डाल देंगे। कैसे करते हैं, उसके लिए पहले आपको टेक्स्ट को सिलेक्ट करना होगा एंड यहाँ पर format painter पर क्लिक कर देना। जैसे ही format painter पर क्लिक करेंगे यहाँ पर format painter का आइकन आ जाएगा। ठीक है, आपने यहाँ पर कॉपी कर ली फॉर्मेटिंग की। अब यहाँ पर मुझे इस टेक्स्ट पर डालना है, जो यहाँ पर फॉर्मेटिंग हुई है मुझे पता नहीं क्या क्या डाला है इसके अंदर, कौन सा बोल्ड है, कौन सा इटालिक, कौन सा कलर। ठीक, तो मैं यहाँ पर रवि लिखा है, मैं इस पर ड्रैग कर देता हूँ, सॉरी इस पर ही क्लिक कर देता हूँ माउस का लेफ्ट बटन दबा कर। जैसे ही करूँगा तो देखिए यहाँ पर ये आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर ये सेल को डिस्टर्ब कर दिया, क्यों कर दिया, क्योंकि यहाँ पर ये मर्ज था और यहाँ पर टेक्स्ट ऐसा था, तो पूरा का पूरा उसने कॉपी करके पेस्ट कर दिया इस टेक्स्ट में। ठीक, तो देखिए दोस्तों मैं यहाँ पर करता हूँ सिंपल टेक्स्ट पे, तो मैं कर देता हूँ यहाँ पर कलर, सॉरी मैं कर देता हूँ यहाँ पर टेक्स्ट ब्लू, बोल्ड कर देता हूँ, अंडरलाइन कर देता हूँ। ठीक है, ये कर दिया। अब मैं यहाँ पर करता हूँ इसको कॉपी और माउस का लेफ्ट बटन दबाकर इस पर क्लिक कर देता हूँ सेकंड सेल पर। जैसे करूँगा ऊपर वाली टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग नीचे वाले में आ जाएगी, है ना। तो केवल सिंपल सा आप समझ लीजिए, अगर कोई टेक्स्ट है वहाँ पर फॉर्मेटिंग है, आपको उस फॉर्मेटिंग को कॉपी करके अदर टेक्स्ट में डालना है, आपको पता नहीं उसमें क्या क्या इफेक्ट डले हुए हैं, तब आप format painter का यूज कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा दोस्तों। इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। Okay friend, thanks and bye bye.